Hey what's up everyone, my name and welcome to Vicer Tech. यहाँ पे guys finally Oppo Enco Buds launch हो चुका है, जो कि यहाँ पे 8 nm के dynamic driver, 24 hour battery and यहाँ पे एक्टिव नॉइस कैंसलेशन जैसी टेक्नोलॉजी के साथ आता है, जो कि यहाँ पे मोस्ट प्रीमियम फीचर्स है, लेकिन काफी अफोर्डेबल प्राइसिंग में Oppo ने इसे लॉन्च किया है और इसकी सेल भी लगना स्टार्ट हो गई है। यहाँ पे आगे इस वीडियो में Oppo Enco Buds के फीचर्स, डिटेल्स एंड प्राइस के बारे में बात करेंगे, सो इसके लिए आप देखते रहिए और अगर आप मेरे चैनल तो जरूर सब्सक्राइब करिए और बिल्कुल दस वीक नोटिफिकेशन आपको चलेगा। इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे गाइस Oppo Enco Buds जो कि यहाँ पे इसके इनको लाइनअप का एक न्यू स्पेरिफेल ईयरबड्स है, जो कि यहाँ पे गाइस काफी सारे फीचर के साथ होता है। लाइक इसमें आपको एक्टिव नॉइस कैंसलेशन की टेक्नोलॉजी फीचर रहती है, जो कि मोस्टली प्रीमियम ईयरबड्स में फीचर रहती है, लेकिन ये काफी बजट प्राइसिंग में Oppo की तरफ से लॉन्च हुआ है, जिसमें आपको सिक्स एम एम का डायनेमिक ड्राइवर मिलता है। यहाँ पे ट्वेंटी फोर आवर की टोटल बैटरी इसमें फीचर की गई है विथ एएनसी, यानी कि अगर आप इसमें एएनसी को इनेबल करके यूज भी करते हैं तब भी आप इसे 24 आवर यूज कर सकते हैं। ऐसे रिलेटेड बहुत सारे फीचर्स है, लेकिन ये काफी अफोर्डेबल एंड काफी बजट प्राइसिंग में Oppo की तरफ से लॉन्च हो चुका है और इसकी सेल भी लगना स्टार्ट हो गई है। तो चलिए आपको Oppo Enco Buds के फीचर्स के बारे में डिटेल्स बताते हैं। यहाँ पे गाइस Oppo Enco Buds, इसमें सबसे पहले तो ऑडियो की बात करते हैं, इसमें आपको 8 mm का डायनेमिक ड्राइवर फीचर किया गया है, जो कि यहाँ पे इसकी ऑडियो की बैलेंसिंग के लिए होता है और यहाँ पे काफी हैवी बेस इसमें डिलीवर करता है, जिसमें आपको ब्लूटूथ 5.2 का सपोर्ट मिलता है कनेक्टिविटी करने के लिए, जो कि ब्लूटूथ का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन है और इसकी मदद से काफी इंस्टेंट एंड काफी फास्टी तरीके से आप अपने फोन से या फिर किसी अदर डिवाइस से इसे पेयर करके यूज कर सकते हैं। यहाँ पे गाइस इसके अलावा Oppo Enco Buds में आपको डीप न्यूरल नेटवर्क मिलता है, जो कि होता है डीएनएन, एंड यहाँ पे इसमें आपको लो लेटेंसी फीचर किया गया है, जो कि यहाँ पे गेमिंग मोड के साथ आता है, जिसमें यहाँ पे 80 एमएस तक का लो लेटेंसी इसमें फीचर किया गया है, जहाँ पे आप इसे इनेबल कर सकते हैं ट्रिपल टैप करने के बाद ईयरबड्स में। यहाँ पे गाइस इसके अलावा Oppo Enco Buds में आपको एसबीसी एंड यहाँ पे एएससी ऑडियो कोडेक फीचर किया गया है, जहाँ पे इसमें आपको फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स ट्वेंटी हज़ार से ट्वेंटी थाउजेंड के हजार तक का इसमें फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स मिल जाता है। यहाँ पे गाइस बात करते हैं Oppo Enco Buds में बैटरी की, तो इसके ईयरबड्स में आपको 40 mAh की बैटरी कैपेसिटी फीचर की गई है और चार्जिंग केस में आपको 400 mAh की बैटरी कैपेसिटी मिल जाती है, जो कि यहाँ पे ईयरबड्स सिंगल चार्ज में सिक्स आवर का प्लेबैक देता है एंड यहाँ पे इसका चार्जिंग केस आपको सिंगल चार्ज में आपको 24 आवर का प्लेबैक देता है विथ एएनसी। इसमें चार्जिंग करने के लिए यूएसबी टाइप सी का पोर्ट मिलता है, जिसकी मदद से ये टू आवर में कंप्लीटली चार्ज हो जाता है। यहाँ पे guys Oppo Enco Buds IP54 rated water and dust resistant है, जिसे यहाँ पे इजीली तरीके से आप वाटर एंड डस्ट या फिर ड्रिजल्स या फिर कोई भी मतलब कि लाइट रेंज में या फिर अगर आप जिम के लिए स्पोर्ट्स के लिए यूज करना चाहते हैं तो आपके लिए बेस्ट ईयरबड्स है, जो कि यहाँ पे Oppo की तरफ से फाइनली लॉन्च हो चुका है। एंड गाइस यहाँ पे ये कुछ Oppo Enco Buds के फीचर जो कि यहाँ पे फाइनली लॉन्च हो चुका है इन चाइना या फिर कुछ अदर कंट्री में, जहाँ पे इसकी प्राइसिंग आपको टू फोर डबल जीरो यानी कि इंडियन रुपीज में ये चौबीस सौ रुपए करीब आती है, जो कि यहाँ पे Oppo Enco W eleven उसकी प्राइसिंग आपको वन सिक्स डबल नाइन था, लेकिन ये थोड़ा सा प्राइसिंग इंक्रीज किया गया क्योंकि इसमें एएनसी है, लेकिन यहाँ पे ये कोई ज्यादा प्राइसिंग नहीं है। मोस्टली जो इंडियन ब्रांड्स अपने ईयरबड्स लॉन्च करते हैं उनसे काफी ज्यादा ये कैम्पिट में रहेगा और काफी अगेंस्ट रहेगा, लेकिन Oppo ने कोई डिटेल शेयर नहीं किया कि आखिर इसे कब तक इंडिया में लॉन्च कर सकता है।
एंड यहाँ पे कुछ Oppo Enco Buds के फीचर्स, डिटेल्स एंड प्राइसिंग। ऐप आपको सारे फीचर्स अच्छी तरह समझ में आ गए होंगे। सो आप आपको वीडियो को वीडियो चेक लाइक जरूर करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और अगर आप मेरे चैनल जरूर सब्सक्राइब करिए और बिल्कुल नोटिफिकेशन आपको मिलते हैं वीडियो में। एड्रेस से do something new, do something different. Thank for watching.